उसके अकॉर्डिंगली। चलिए मैं पढ़ देता हूं सवाल को, क्या कहता है ये सवाल। और इसके अंदर ना अकाउंटिंग करने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसका वर्किंग नोट। कुछ किताब के अंदर वर्किंग नोट अकाउंट के अंदर ही करते हैं और कुछ बाहर करते हैं, तो मैं बाहर करना आपको प्रेफर करूंगा क्योंकि सवाल बड़ा होगा तो बाहर ही होगा, अंदर छोटे सवालों का किया जा सकता है। कहता है 1 जनवरी 2017 को एक मशीनरी खरीदा आपका कितने का, 20,000 रुपए का, फरजाना से एक मशीनरी खरीदा, नहीं फरजाना ने खरीदा 1 जनवरी 2017 को। अब कई बच्चे ना इस लाइन को पढ़ के डिसाइड कर लेते हैं ये तो दिसंबर में ही बंद होगा। पहली लाइन से क्या डिसाइड कर लेते हैं वो दिसंबर में। हालांकि ये सवाल दिसंबर में बंद हो रहा है, लेकिन कभी भी ऐसा मत करना कि एक मार्च, 1 अप्रैल को खरीदा है तो मार्च में ही बंद होगा, या 1 जनवरी को खरीदा दिसंबर। जब तक लास्ट में ना देख लो क्या बोला गया तब तक क्लोजिंग एंडिंग डेट डिसाइड नहीं करना, क्योंकि ज्यादातर बच्चे मिस्टेक करते हैं 1 जनवरी खरीदा तो दिसंबर में बंद हो रहा होगा, ऐसा नहीं होता। आप सवाल आएंगे आप देखना। तो सर 1 जनवरी को M1 खरीदा इसने, तो मैं ऐसे लिखूंगा इसको, M1 खरीदा 1 जनवरी एक एक दो हजार सत्रह में, कितने का खरीदा सर, 20,000 का। पहले मैं लिख लूंगा पूरा क्वेश्चन। अब कहता है कि machinery was purchase by Farzana, नाम दे दिया तो क्रेडिट में ही है ये, ठीक है ना। 1 जुलाई को एक एडिशन और मेड किया to the extent of 4000, यानी 1 जुलाई को एडिशन मेड किया तो M2 बोल देते हैं। M2 खरीदा 1 जुलाई 1/7/2017 में, कितने का, 4000। एक बात ध्यान रखिएगा, आपका एडिशन का मतलब उसी मशीनरी में भले ही कोई पार्ट जुड़ा हो या उसी मशीनरी से भले ही कोई पार्ट निकाल के बेचे, तो आपको लेकिन समझने के लिए, कैलकुलेशन के लिए दोनों को अलग-अलग मानना है। जैसे मान लेते हैं कंप्यूटर में है, कंप्यूटर तो पूरा असेंबल है, मैंने मॉनिटर बेच दिया तो मुझे मॉनिटर को शुरू से ही अलग करके उस पर depriciation लगाना पड़ेगा ताकि एक्चुअल सेल्स वैल्यू हमें वहां पे पता चल पाए, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि इसका पार्ट है उसमें उलझ जाओ आप, हम शुरू से ब्रेक करके चलेंगे उसको। 1 अप्रैल 2019 में एक फर्दर एडिशन, एक और खरीदा भाई, इसने मशीनरी खरीदना स्टार्ट कर दिया है, तो इसको नाम दे देते हैं M3। कब, 1 जून, कब, 1 अप्रैल, 1/4/2019 में, कितने का, 2560। ये कैसा वैल्यू है। चलिए 30 जून 2020 में machinery original value which was 3200 रुपए जैन 17 में वाज सोल्ड 2400 रुपए। Farzana close her books 31 December every year. यहां से तो एक बात पता चल गई भैया, बुक्स ऑफ अकाउंट कब क्लोज हो रहा है, 31 दिसंबर। अगर ये लाइन ना भी देना हमें तो नीचे देखिए क्या कहता है, show the machinery account for the year ended 17 से लेके 20 तक। ऐसा तो नहीं है 17 18, 18 19, ऐसा तो नहीं है, सिंपल सा ईयर दे रखा है 17 से लेके, तो इसका मतलब दिसंबर वाला ही है।
समझाया था आपको? इसके बाद कहता है बुक्स ऑफ फरजाना depreciation charge ten percent original cost method. Sir original cost method कौन सा होता है? याद होगा एसएलएम, जो कि हमने पहले देखे थे, तीनों नाम भी देख लिए थे स्टेप बाय स्टेप। तो इसका अब देखो ध्यान देना, अब हमें तीन मशीनरी है, कहता है एक मशीनरी बेच दिया और उसकी कीमत कितनी थी बत्तीस सौ, जिसको खरीदा गया था कब सर? जिसको खरीदा गया था आपका जैन 2017 में। तो बताइए जैन 2017 में बत्तीस सौ की कौन सी मशीन खरीदी है? कोई नहीं खरीदी। तो यहाँ पे कंसीडर किया जाएगा इसमें जुड़ा हुआ है, इसका पार्ट बेचा है यानी उसने, तो इस पार्ट को हम स्टार्टिंग से क्या कर लेंगे भैया, सेपरेट। क्यों सेपरेट कर रहे हो सर? क्योंकि इसमें से एक पार्ट बिका है। कहता है इसका एक पार्ट था जिसकी कीमत कितनी थी बत्तीस सौ, इसको बेच लिया तो हम इसको अलग लेके चलेंगे, बाकी जो बच गया कितना बच गया सोलह आठ सौ, ये वाला पार्ट नहीं बिकेगा तो इसको हम अलग लेके चलने वाले हैं। समझ रहे हो कहानी मैं कैसे अलग कर रहा हूं? इसके बाद कहता है सर इसको हमने बेचा कितने का, जाके चौबीस सौ का, और बेचा कब, किस तारीख पे बेचा इसको हमने, कब बेचा भाई तीस जून बीस में, तो इसको हमने बेचा तीस जून। सवाल क्लियर है आपको? यानी सर एक मशीनरी खरीदा, उस मशीनरी का एक हिस्सा हमने बेच दिया तीस जून 2020 में, खरीदा था हमने कब, एक जनवरी 2017 में। एक और मशीनरी खरीदा, इसके साथ कोई बेचने उचने वाला पंगा नहीं है। एक और मशीनरी खरीदा, उसमें भी कोई बेचने वाला पंगा नहीं है। हमें depriciation कितने 20 तक कंप्लीट करना है। 20 कंप्लीट करने का मतलब इकतीस दिसंबर 2020 तक करना है, बात खत्म। यानी 17, 18, 19, 20 कितने सालों का हो जाएगा, चार साल का। 17, 18, 19 और 20, चार सालों का डेटा तैयार करना है। कहानी वही है सेम सर, यहाँ डेट, पर्टिकुलर, अमाउंट, डेट। अब सर ये कौन सा अकाउंट बनाओगे, क्योंकि ये खरीद बार बार क्या रहा है मशीनरी, तो यहां लिखोगे और इधर डेबिट और इधर क्रेडिट। चलिए सर खरीद लेते हैं फटाफट। अब हालांकि आपने खरीदा तो है एक एक सत्रह में टू बैंक, दो टुकड़े में मैंने बांटा जरूर है, लेकिन यहां इकट्ठा दिखाइए आप बीस। अब वर्किंग नोट कर लेते हैं, इस पे डेप लगेगा, पूरे साल का लगेगा सर तीन सौ बीस, इस पे भी डेप लगेगा सर पूरे साल का लगेगा तीन सौ बीस। सर ये डेट जो आ गया ना, ये आ गया एक एक अठारह आ गया, इसमें सॉरी सोलह सौ अस्सी।
सोलह सौ अस्सी लगेगा। ये डेट आ जाएगा क्योंकि ये डेट है एक एक सत्रह, तो ये आ गया एक एक अठारह, है ना। depriciation साल के एंड में लगा के अगला दिन आ जाएगा। माइनस आप करेंगे फटाफट, क्या आता है एक एक अठारह, कितने अट्ठाईस सौ अस्सी, यहां माइनस करेंगे पंद्रह हजार एक सौ बीस। सर फिर से डेप लगेगा इस पे, इकतीस तारीख को डेप लगने वाला, इकतीस बारह को फिर से एस एल एम है, that's why तीन सौ बीस। बताइए पच्चीस सौ साठ, ये आ गया एक एक अठारह के बाद उन्नीस, बेचा तो बीस में है, इकतीस बारह को फिर से डेप लग जाएगा तीन सौ बीस, बाईस चालीस। चलिए सर बाईस चालीस, फिर से ये आ गया एक एक बीस। अब सर हम ना एक एक बीस जो आया है ना, हम depriciation जो है ना एक एक बीस इकतीस बारह तक नहीं लगा सकते, अपन ने बीच में ही बेचा है तीस छः को, तो सर तीस छः का depriciation लगाएंगे तो कितने महीने का लगेगा, मात्र छह महीने का, तो तीन सौ बीस का आधा कितना होता है एक सौ साठ। इसको थोड़ा हम इधर शिफ्ट कर देते हैं जब तक वर्किंग नोट बना रहे हैं, फिर बाद में इधर शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। आपको पढ़ने के लिए, अभी अकाउंटिंग नहीं कर रहे, वर्किंग नोट बना रहे हैं। चलिए थोड़ा आराम से करते हैं, इसको नीचे लेके चलो और इस एसेट्स को भी उठा के नीचे ले आते हैं सर। चलिए सर उन्नीस है ना, दिखेगा इधर दिखेगा, अभी छोटा कर देंगे थोड़ा, ठीक है। सर कितने बने यहाँ दो हजार, और सवाल चिल्ला चिल्ला के कहता है इसको बेच दिया कितने का, चौबीस सौ का, तो इसने इसमें क्या कमा लिया, प्रॉफिट या या लॉस। सर यहां पे हो गया हमारा प्रॉफिट कितने का, तीन सौ बीस, यानी depriciation ही कमा लिया इसने प्रॉफिट, और ये बैंक से सोल्ड। पहले पार्ट में किसी को डाउट? दूसरे पार्ट की बात करते हैं, फिर से depriciation लगेगा इकतीस बारह अठारह, सोलह सौ अस्सी, चार सौ चालीस, एक एक अठारह उन्नीस, इकतीस बारह बीस उन्नीस, फिर से सोलह सौ अस्सी, ग्यारह सात सौ साठ, ये आ गया एक एक बीस, फिर इकतीस बारह बीस, लास्ट कितने? दस हजार एक और जीरो, ये आ गया। हम बाद में इसको बस शिफ्ट करेंगे यहाँ पे, पहले हम कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। थोड़ा स्पेस बना लेते हैं, इसको इधर कर लेते हैं। अब इस पे चालू करते हैं। सर depriciation, इस पे लगेगा depriciation इकतीस बारह दो हजार सत्रह, अठारह नहीं वो तो मार्च वाले में जाता है, सत्रह ही रहेगा। सर छह महीने का depriciation काउंट करोगे तो दस परसेंट के हिसाब से ये बनता है सर दो सौ रुपए, तो कितने आएंगे? अड़तीस सौ। हाँ ठीक है, एक एक दो हजार अठारह, फिर डेप लगेगा इकतीस बारह दो हजार अठारह, डेप अब कितना लगने वाला है? चार सौ, कितने बचेंगे? चौंतीस सौ। एक एक दो हजार उन्नीस, अब क्या आएगा सर? इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, कितने लगेंगे? चार सौ रुपए, बचे कितने? तीन हजार। अब डेट आएगा एक एक दो हजार बीस, इसके बाद इकतीस तीन इकतीस बारह दो हजार बीस, डेप लगेगा कितना सर? चार सौ, बचे कितने? ये भी कैलकुलेट कर लिया, लास्ट रह गया, ये तो कम लगेगा। इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, कितने महीने का? अप्रैल में खरीदा, नौ महीने का, तो नाइन मंथ का निकालो, कैसे निकालोगे सर? नाइन मंथ का निकालेंगे पच्चीस सौ साठ इंटू दस percent into nine by twelve into nine by twelve, कितने? One ninety, one ninety two minus करिए, एक एक बीस, तेईस सौ अड़सठ, इसके बाद इकतीस बारह बीस, इक्कीस माइनस, भाई दस परसेंट इक्कीस बारह कैसे आया? फिर से नौ महीने का निकाल दिया क्या? दस बारह आएगा दो सौ, अच्छा पहले दो सौ छप्पन आएगा ना, फिर आएगा इक्कीस बारह। अब एक चीज ध्यान देना आप, बच्चे कई बार यहां भी कंफ्यूज होते हैं कि सर अगर बताया ही ना हो कि कब तक बनाना है सवाल यही नहीं हमें बता रहा चाहता कि कब तक बनाया है, अब छोटा कर देता हूं, कोई जरूरत है नहीं इसकी, कि कब तक बनाना है। तो आपको याद रखना है लास्ट एक्टिविटी जब भी बोला जाए, जैसे कि यहाँ पे लास्ट एक्टिविटी चल रहा है 2019 या 20 तक तो बोल दिया, अगर इसमें बोलता ही नहीं कि आपको 17 से 20 बनाना है, तो लास्ट एक्टिविटी खरीदने की कब हुई है 2019 में, और बेचने की एक्टिविटी कब हुई है 2020 में, तो लास्ट एक्टिविटी 2020 की है तो उस साल को कंप्लीट कर देंगे। भैया तुमने नहीं बताया तो हम मान के चलेंगे कि यहीं तक ही बनाना है। समझ में आई बात आपको? नहीं आई समझ में बात? अगर आपको सवाल के अंदर ये ना बोला जाए कि कितने सालों का बनाना है, तो आप देखना लास्ट क्या काम बताया है क्वेश्चन में, डेट के हिसाब से उस साल को बस कंप्लीट करना है, शुरू से लेके उस साल तक का। जैसे मेरे वाले सवाल में, इस वाले सवाल में मैं तो कहता हूं डेट ना दे भाई तू, मैं खुद बता दूंगा नहीं है डेट, तो मैं चेक करूंगा यार डेट तो है नहीं, कितने सालों का बनाना है, तो 2020 में बिका है तो इसी साल को कंप्लीट करके छोड़ते हैं, यानी कब तक बनेगा 31/12/2020 तक का। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। एग्जामिनर बड़ा चला के ये सब देते नहीं है पेपर में, फिर बच्चा बोलता है डेट नहीं दिया, क्वेश्चन गलत आ गया, ये हो गया वो हो गया। चलिए, पहला खरीद लिया एसेट्स, अब दूसरा एसेट्स भी इसी साल खरीदा है एक सात को, टू बैंक से कितने का खरीदा है? देखो एक बच्चे ने बोला सर ये उधार खरीदा होगा, मैं ब्रैकेट में नाम लिख देता हूं, क्या नाम है इसका? फरजाना। हाँ? ये ओके, तो ये गलत हो गया, एक साल का, तो एक साल का गलत हो गया ना, इसको 18 कर देते हैं अपन, और बड़ी सीधी सी बात है, और इसको हटा देते हैं, बात बन गई, और डेट चेंज कर देते हैं 19 19 20 20, ठीक हो गया, ठीक है। चलिए सर, टू बैंक, वैसे इसमें फरजाना है, क्या नाम है इसका? हाँ फरजाना है, तो मैंने बैंक अजम्पशन लिया है, ज्यादातर क्वेश्चन में होगा, तो आप यहाँ पे सिर्फ फरजाना लिख सकते हैं, ठीक है। दो मशीनरी हो गया, depriciation भी दो पे लगेगा, लेकिन अब यहाँ पे बाय depriciation लगाने में कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकता है, depriciation लगा 31/12 को। सर डेप नंबर वन, वन पे दो depriciation लगेगा, कौन कौन सा सर? वन के ऊपर दो depriciation लगने वाला है सर, कौन कौन सा लगने वाला है? ये दोनों, ये दोनों। अरे ये क्या हो गया, ये बनेगी नहीं बात ना, अंडरलाइन कर देते हैं, एक ये और एक ये, यानी सर 320 प्लस 1600 दैट इज 2000, 1680, 2000। पहला साल हो गया। अब बाय depriciation, इस साल तो खरीदा नहीं इस मशीन को, तो नहीं खरीदा तो इसे हटा देते हैं यहाँ से सर, किसी काम का नहीं है। पहले साल हमने एक ही मशीनरी खरीदा है, वो डेट पहले गलत हो गया था इसलिए डाल दिया था। पहले साल को कंप्लीट करते हैं, थोड़ा जगह कंजेस्टेड है। तो ये आ गया 20 और सेम इधर आ जाएगा, और बाय depriciation सॉरी बैलेंस 18 31 12। अब आ जाते हैं एक एक पे, एक एक 18, टू बैलेंस बीडी, और फिर से खरीदा हमने एक सात, टू बैंक 4000। अब फिर से 31 12 को डेप लगेगा by depreciation, depreciation number one, one पे दोनों पार्ट लगेगा, 320 1680 जोड़ के, और बाय depreciation नंबर टू, टू पे कितना लगना है सर, ये रहा 200 रुपये। ठीक है, चलिए 2 साल, तीसरी मशीनरी तो बाद में खरीदा है हमने, तो 22 और यहाँ भी 22, 19,800, इसको ऊपर शिफ्ट करते हैं थोड़ा। चलिए बाय बैलेंस 22 में से 2200 गए, ये भी डेट रहेगा 31 12। चलिए यहाँ तक क्लियर है, अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर। एक एक उन्नीस टू बैलेंस बीडी, और ये आ गया उन्नीस हजार आठ सौ। और इस साल एक और खरीदा है तो टू बैंक, कब खरीदा है हमने बैंक? एक चार को, कितने का? पच्चीस सौ कुछ था ना, पच्चीस सौ साठ। अब हमारे पास तीन एसेट्स हो गए जिसपे डेप लगाना है। बिका तो बीस में है तो अगले साल बिका है, तो बाय depriciation नंबर वन, तो फिर से तीन सौ बीस प्लस सोलह सौ, that is two thousand. By depreciation number two, two के ऊपर लगेगा, अब चार सौ लगना चालू। और बाय depriciation नंबर थ्री, थ्री पे अब कहाँ गया ये रहा वन नाइन्टी टू, और इधर आ जाएगा बाय बैलेंस सीडी।
बैलेंस सीडी उन्नीस सात सौ अड़सठ।
अब आ जाते हैं एक एक बीस, लास्ट साल है, टू बैलेंस बीडी उन्नीस सात सौ। और फिर अब जो बेचेंगे पहले वो डेट, तो बेचने वाला डेट की अगर हम बात करें तो हमने बेचा कब है सर? बेचा है हमने तीस छः को, तो हम बाय साइड में इस्तेमाल करेंगे बाय बैंक। कितने का बेचा है? क्वेश्चन में गिवन था सर ये चौबीस सौ, बत्तीस सौ वाला बेचा है। और इस टाइम हमें क्या इसके ऊपर डेप भी लगा है सर? बिल्कुल डेप लगा है। यहाँ पे देखिए छह महीने के लिए डेप लगाया था हमने एक सौ साठ। अगर सवाल में कहता है in the year machinery sold no need to charge depreciation, मतलब ये एक सौ साठ नहीं लगता। अगर सवाल में कहता है कि in the year machinery purchase depreciation charge for full year, तो जो हम यहाँ पे छह महीने का लगा रहे हैं उसमें पूरे साल का लगता है। इस बात का ध्यान रखना है आपको। चलिए अब बात करते हैं इसको बेचने के बाद प्रॉफिट भी हो गया, तो एक साथ को प्रॉफिट मैंने बताया था, प्रॉफिट एंड लॉस लिखेंगे और ब्रैकेट में लिखने वाले हैं आप प्रॉफिट टू साइड में और तीन सौ बीस का। अब depriciation बाकी पे लगा दो, ये बाकी का मतलब जो हमारे पास बचे हुए हैं, तो बाय depriciation नंबर वन पे ही लगेगा रिमेनिंग वाला जो है सोलह सौ अस्सी, और बाय depriciation नंबर टू पे लगेगा जो है चार सौ, और बाय depriciation नंबर थ्री पे लगेगा जो कि है दो सौ छप्पन। यही है हमारा।
और छोटा हो गया सर, टोटल कर लेते हैं, बताइए कितने? बीस हजार
पंद्रह पाँच सौ बानवे
बैलेंस सीडी पंद्रह। आपकी किताब में भी आंसर होगा तो तसल्ली करिए एक बार।
नहीं।
एक सौ है, किताब में भी चेक कर लीजिए आप। अब इसको किताब से ही बोल रहे हो। अब यहाँ पे ना हमें क्या करना है, एक एक इक्कीस में बस यहाँ पे ये लिख के कर देना है बैलेंस बीडी पंद्रह एक सौ बानवे। तो ये सवाल बिल्कुल बेसिक सवाल था, ऐसा भी पेपर में आ सकता है और आपका पूरा डिटेल भी आ सकता है। पहले बताइए इसमें कोई डाउट या नहीं, समझ में आया? तो ये सवाल क्या था, फॉर्मेट को एक तरीके से कैसे फिल किया जाता है उसके लिए। तो आप फटाफट से ये सवाल हमारा लास्ट आज का सवाल था, क्योंकि हमने बोला था ज्यादा लंबी आज क्लास लेंगे नहीं, इसको नोट कर लीजिए।